Hello nursing officer, welcome to our YouTube channel SP Choudhary nursing officer. Friends, आज के इस वीडियो के अंदर आपकी सभी क्वेरी जो है वो सॉल्व करने वाले हैं, जो कि CRPF Physical के अंदर क्या क्या होने वाला है, कैसे कैसे स्टेप फॉलो करते हैं, क्योंकि हर किसी के लिए सीआरपीएफ की जो एसआई की वैकेंसी है सब इंस्पेक्टर के लिए नई है, तो किसी को नहीं पता कि इसके अंदर क्या होना है, कब जाना है, क्या इसकी प्रोसेस है और कौन कौन सी स्टेप अपने को फॉलो करनी पड़ेगी। तो आपने सामने फ्रंट पे देख ही लिया होगा कि CRPF Physical में क्या क्या होगा, इसके बारे में बताएंगे, लेटेस्ट क्या न्यूज़ है और स्टेप कौन कौन सी आपको फॉलो करनी होगी फिजिकल के अंदर। तो इस वीडियो के अंदर फर्स्ट से लेकर एंड तक बने रहिए, आपको पूरी की पूरी क्वेरी यहाँ पे सॉल्व कर देंगे। सबसे बड़ी क्वेरी ये है कि आपका एडमिट कार्ड नहीं आ रहा, उसके लिए हमने वीडियो बना दिया है। वहाँ पे जो मोबाइल नंबर हमने बताए हैं उस पर आप कॉल करते रहो। एक ही मोबाइल नंबर है, ऑल ओवर इंडिया की जो सीआरपीएफ कैंडिडेट है वो उस पर हेल्प लेने के लिए कॉल बार बार कर रहे हैं, तो हो सकता है कॉल ना लगे। आप जो है संडे को छोड़ के शनिवार से लेके सॉरी सोमवार से लेके शनिवार तक आप जो है ऑफिशियल टाइम होता है तो दस बजे से सुबह पाँच, शाम को पाँच बजे तक, उस पर आप वहाँ पे कॉल करके हेल्प ले सकते हो। कॉल बार बार करते रहो, ऐसे नहीं कि पर्सनल नंबर है तो कॉल अटेंड कर लेगा, ऐसे कॉल लगता भी नहीं है ईजिली। और फिर भी आपकी क्वेरी सॉल्व नहीं होती है तो सीआरपीएफ जो भोपाल इसका मेन सेंटर है वहाँ की ईमेल लेके वहाँ पे अपने बायोडाटा लिख के ईमेल सेंड कर सकते हो। इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है, बिल्कुल से एक परसेंट भी नहीं है। ओके, तो वो तो हो गई अलग बात। अब बात करते हैं सीआरपीएफ के अंदर होगा क्या। आपने यहाँ पे सामने देख रहे होंगे कि क्या क्या फिजिकल के अंदर होगा, वो पूरी डिटेल्स अभी आपको बताएंगे। एक उसके अंदर आ रहा है बॉन्ड फर्स्ट, बॉन्ड सेकंड, इसका भी इश्यू आ रहा है। एक आ रहा है कि उस मुहर जो लगी हुई है टाइम और डेट के साथ में, उसमें लिखा हुआ है छः पॉइंट तीस हावर्स, मोस्टली साढ़े छः हावर्स ऐसे करके कुछ लिखा हुआ है। उसका मीनिंग क्या है? तो फ्रेंड्स पहले आपको वो बता देते हैं कि जो उस टाइम पीरियड जो दे रखा है छः पॉइंट तीस हावर्स, साढ़े छः हावर्स, तो उसमें मोस्टली ये समझ रहे हैं कि साढ़े छः हावर्स का फिजिकल है। चलिए मान के चला साढ़े छः हावर्स के अंदर फिजिकल होगा। कितने बजे से साढ़े छः हावर्स लगाएंगे? दोपहर के एक बजे से शाम को साढ़े छः बजे तक, या सुबह दस बजे से साढ़े छः बजे तक, या ग्यारह बजे से साढ़े छः बजे तक? कितना कब से काउंट करोगे तो साढ़े छः घंटे होगी? इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि साढ़े छः घंटे के अंदर आपका फिजिकल कंप्लीट होगा। कोई ज़रूरी नहीं है साढ़े छः घंटे का सात घंटे लग सकता है, दो घंटे में हो सकता है, तीन घंटे में हो सकता है। उसका मीनिंग ये है आपको साढ़े छः बजे वहाँ पे पहुँचना है। साढ़े छः से आगे जो फिजिकल का उनका क्राइटेरिया है उस पूरे के पूरे फॉलो करने के बाद में जितना टाइम लगेगा वो लगेगा। साढ़े छः मीनिंग ये नहीं है कि साढ़े छः घंटे के अंदर कंप्लीट होगा फिजिकल। साढ़े छः का मीनिंग ये है आपको साढ़े छः शुरू वहाँ चले जाना है। कब स्टार्ट हो रहा है, क्या हो रहा है, वो उनका काम है। स्टार्ट दस बजे तक होगा, साढ़े छः बजे आपको जाना पड़ेगा, आपकी एंट्री होगी, क्या क्या उसके अंदर प्रोसेस होगी वो पूरी अभी अपन बात करेंगे। चलिए वीडियो के अंदर फर्स्ट से लेकर एंड तक बनिए और देखिए अपने वीडियोज़ के अंदर क्या क्या रहता है। इसके अंदर रहेगा फ्रेंड्स, सबसे आप पहले साढ़े छः बजे जाओगे तब आपकी एंट्री करवाएंगे। थोड़े टाइम वहाँ पे आपको वेट करना होगा, लाइन वगैरह एकदम मतलब प्रोफेशनल तरीके से कि कहीं भीड़ भाड़ में इधर उधर ना हो। और इसके साथ में आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर क्या होगा, जो डॉक्यूमेंट आपने फॉर्म फिल करते टाइम लगाए थे वो पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपको रेडी रखने हैं, उसकी जीरोक्स वो आपको वहाँ पे मैच करेंगे। अगर वो आपके सही पाए जाते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और पांच पासपोर्ट साइज़ आपको फ़ोटो साथ में लेके जाने होंगे और पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में लेके जाने होंगे। ओके, उसके बाद में क्या होगा, वहाँ पे एक फॉर्म दिया जाएगा आपको, उस फॉर्म को आप फिल करना होगा। पाँच से छः पेज का फॉर्म होगा, उसके अंदर बायोडाटा वगैरह ऐसे कुछ फॉर्मेलिटीज़ होगी, वो आपको फिल करना होगा। सबसे फर्स्ट से बता रहे हैं, ऐसे ऐसे आपको स्टेप चलेगी वहाँ पे। वो फॉर्म फिल करोगे, उसके बाद में आपका क्या होगा, हाइट होगा। हाइट के अंदर अगर आपको एक सेंटीमीटर भी कम पड़ती है हाइट तो आपको निकाल दिया जाएगा, बिल्कुल से ढील नहीं बरती जाएगी एक परसेंट भी। ओके, जितनी हाइट मांग रखी है उतनी एग्जैक्ट होनी चाहिए, अगर उतनी नहीं है तो वो बाहर निकाल देंगे आपको बिना सोचे समझे। हाइट होगा, डॉक्यूमेंट हो गया, फिर हाइट हो गया, उसके बाद क्या होगा, आपका वेट होगा। वेट होगा बीएमआई के अनुसार, जो मैंने पहले वीडियोस के अंदर बता दिया, आपका बीएमआई निकाल लेना और देख लेना कितना वेट बनता है, उस वेट के अंदर आपका बीएमआई उतना आपका होना चाहिए। ओके, वेट के बाद में क्या होगा, चेस्ट होगा। तो डॉक्यूमेंट, हाइट, वेट और चेस्ट, ये चीज़ एक साथ होती है। समझ आ गई होगी ना। पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, यानी डॉक्यूमेंट आपके चेक किए जाएंगे, उसके बाद हाइट होगा, वेट होगा, चेस्ट होगा, ये चारों एक साथ होगी। उसके बाद क्या होगा, ये अगर आप क्राइटेरिया फॉलो कर जाते हो उसके बाद होगा आपका रेस, जो कि आप देख सकते हो दौड़ आपकी होगी। अभी तक जो डाटा मिले हैं उनके अंदर ये है कि 50 कैंडिडेट एक साथ जो है दौड़ लगा रहे हैं। 50 बंदों को एक साथ भगाया जा रहा है, दौड़ लगवाई जा रही है। और अप्रोक्सीमेटली एक दिन के अंदर 300 कैंडिडेट के एवरेज वहाँ पे बुलाया जाता है। ओके, 300 कैंडिडेट बुलाया जाता है, 50 का एक ग्रुप है अलग से, तो 6 बार जो है दौड़ करवाई जाती है। 6 ग्रुप के अंदर डिवाइड कर रखा है 300 बंदों को, 50-50 के हिसाब से दौड़ करवाई जाती है। 50 से ज़्यादा सुना है कि अभी तक बंदे दौड़ नहीं करवा रहे हैं। अगर 300 से बंदे ज़्यादा आते हैं तो हो सकता है ज़्यादा भी काउंटिंग हो जाए, कोई फिक्स नहीं है। बाकी 50 बंदे हैं, ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। दौड़ अगर आपकी हो जाती है उसके बाद आपका होगा लॉन्ग जंप, जो कि आप इमेज के अंदर देख सकते हो। आपका लॉन्ग जंप जो है वो क्राइटेरिया आपको फॉलो करना होगा। लॉन्ग जंप जंप अगर आपका हो जाता है उसके बाद होगा आपका high jump. High jump, long jump और रेस, ये तीनों आगे की स्टेप है। ओके, तो ये तीन तीन स्टेप के अंदर जो है डिवाइड कर रखा है इन्होंने। ये high jump, long jump, race वगैरह यहाँ पे आप हो जाता है तो आपको फिर वहाँ पे फिजिकल फिटनेस का कुछ प्रूफ दे देंगे और आपको जो है वहाँ से रिलीव कर दिया जाएगा, छोड़ दिया जाएगा, बता दिया जाएगा कि जब भी एग्ज़ाम की डेट आएगी आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, एडमिट कार्ड आपका आ जाएगा या कोई भी वेबसाइट के अंदर इन्फॉर्मेशन होगी आपको बता दी जाएगी, एडमिट कार्ड कैसे आएगा, कहाँ आएगा, क्यों आएगा, कब आएगा, वो पूरी डिटेल्स वहाँ पर बता जाएगी आपको, वो कोई इश्यू नहीं है।
ओके, उसके बाद आपका एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के बाद आपका मेडिकल होगा और मेडिकल के बाद जो मेरिट वेट रह के पूरा आपका सेटअप होके आप ज्वाइनिंग दे देंगे। ओके, तो इसके अंदर मैंने आपको बता दिया है, सबसे पहले एंट्री करते ही आपको डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे, फिर होगा हाइट वेट चेस्ट। ओके, उसको आप फॉलो कर जाते हो, फिर रेस होगी आपकी, दौड़ होगी, फिर लॉन्ग जंप हाई जंप रहेगा। बिल्कुल से टेंशन लेना नहीं है। साढ़े छः आवर्स जो लिखा हुआ है, साढ़े छः घंटे के अंदर कंप्लीट करना बिल्कुल नहीं है। एक सोचने की बात है कि साढ़े छः आवर्स आप कब से काउंट करोगे? सुबह सात बजे से साढ़े छः आवर्स काउंट करोगे, दस बजे से साढ़े छः आवर्स काउंट करोगे, बारह बजे से साढ़े छः आवर्स काउंट करोगे या एक बजे से साढ़े छः आवर्स काउंट करोगे, है ना। ऐसा कोई इश्यू नहीं है कि साढ़े छः घंटे के अंदर कंप्लीट होगा। साढ़े छः का मीनिंग ये है आपको वहाँ पे प्रेजेंट होना है। फॉर एग्जांपल आपने नॉर्सेट का एग्जाम दिया, उन्होंने बताया कि भाई सुबह इतने बजे आपकी एंट्री शुरू हो जाएगी, इतने बजे से आप पहले पहुँच जाना, यानी एग्जाम सेंटर पे पहले पहुँच जाना। तो सीआरपीएफ भी वही कर रहा है, जितना डेट इसने टाइम दे रखा है उस टाइम पर आपको पहुंचना है। उसके बाद ये स्टार्ट करेंगे, जब रेस ये काम पूरा प्रोसेस होने के बाद में तब दस एवरेज बज जाएंगे, उसके बाद आपका काम शुरू होगा। ओके, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। बॉन्ड जो फर्स्ट सेकंड ऐसा लिखा हुआ है, कुछ ऐसा इश्यू नहीं है। और जिसके बॉन्ड सेकंड लिखा हुआ है उसके साढ़े छः हाउस ना लिख के कुछ और लिखा होगा वहाँ, तो वो भी मैं तो यही कहूँगा सुबह साढ़े छः बजे ही पहुँच जाना। मेरे पास ऐसा अभी कोई डाटा नहीं आया कि जिसका बॉन्ड सेकंड लिखा हुआ था उसको कब एंट्री मिली थी, ऐसा मेरे को कुछ पता नहीं है। मैं ऐसे नहीं बता रहा कि आप लेट जाना, आप सुबह पहुँच जाना, सही रहोगे आराम।